जर्गंगा घर हर हर जय किरिजादीशा ुबया जगदीशा घर हर हर मादेश तररला से जिर शिखर HEव। बुंझदी मखूकर पुंझदी टुंझदी मखूकर पुंझदे तुन्जवने जहने इसम्हर रुदये मुदुसरितं इन्नर गानं पुरुते जाप्तल मररतितं दिनिनम् दिनिनम् कतयति मुदंग वाधयते कुनु कुनु लईतंग वेलुर कुनु कुनु लईतंग वेलुर मुदु रम आदयते हारा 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 महादे हारा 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 महादे अब की बार कहां ते शुभागबन हो रहा है देवर्शीप? सीध है आपके पिहर से दक्ष प्रजापतिगी राइधानी से आ रहा हूं जग्दंबे मेरे मेके होकर आ रहा है कहिए मेरे मादपिता तो कुशल पुर्वक है ना परिवार के सब लोग आनन में तो हैं? हाँ, सब आनन में ही हैं महायकन की तैयारियां हो रही हैं इसलिए आपके मादपिता कामकाज में बहुत व्यस्त हैं और आपकी सबी बहने भी वहां पहुँच चुकी लेकिन हमें तो अभी तक नियोता भी नहीं मिला देवी, वह हमें नियोता भी क्यों दे तो द्राक्ष की मालाएं, विश्भरे सांफ, भूत पिशाचों का दल महाराज गक्स के दरबार में क्या शोगा देगा फेरी भी नात, आप उनके जमाता हैं आपको तो बहुत जरूर जाना चाहिए देवी ठीक कहती हैं भगवन नियोता बेना हम कहीं नहीं जाया करते मुनी राज मैं तो जाओंगे पिहर जाने के लिए पुत्री को नौते की क्या जूरत लेकिन आपकी माता जी ने कहलाया है कि आपकी आने के उपको खास जरूरत नहीं अगर माता जी ने ना कहलाया है तब तो मैं जरूर जाओंगे भगवन, मुझे जाने के आग्या दीजिए नियोता बेना जाना अपमान को नियोता देना वहां न जाओ तो ठीक आपने और पिता जी ने जगड़ा है तो आपने जाईए, मुझे तो जाने दीजिए मैं जगड़ा मिटा कर ही आऊंगे ठीक ही तो है भगवन, जाने भी दीजिए ना, अच्छे काम में देल काई अच्छा देवी अगर तुमने जाने की ही ठान ली है तो जाओ प्रंतु नंदीश्वर और कुम को साथ लेती जाओ और मातेश्वरी आपकी माता जी ने ये भी कहलवाया है कि अगर आपको आना ही हो तो ये जोगन का वेश और उद्राक्ष की मालाएं वगएरा उतार के सुन्दर रेश्मी वस्त और हीरे मोती के अभूशन पहन कराना द्वापा इस जोगन पर अंधंडार में ले जाओ जा वहाँ तुझे फिक्षा मिल जाएगी पिताजी मैं आपकी पुत्री हूँ मेरे पुत्री राज करने अई हो सकती है जोगन नहीं अगर तेरे पती के पास गहने कपड़े नहीं तो मुझसे मांग ले मेरे पती के पास किस चीज की कमी है वो त्रीलो की नाथ है सारा संसार उनका दिया खाता है उनका दिया पहनता है तभी तो वो महल के बदले मसान में रहता है हीरे मुती के जगा रुद्राक्ष और रेश्मी वस्तो के जगा चमडा पहनता है ऐसा है वो तिरा तिलो किनार जिनोंने देवताओं को अमृत पिला कर खुश जहर पिया ऐसे योगेश्वर को आप जैसे अहंकारी क्या पहचाने ये मद्भूल कि तू मेरी पुट्री है और आप भी ये मद्भूल ये कि मैं उन योगेश्वर की पत्नी हूँ जिनकी आप निंदा कर रहे हैं और कोई भी स्तर अपने पती की निंदा नहीं सुन सकती निन्दा ही क्या, ना तो इस सब्खा में तेरे पती के लिए कोई आसन है, ना इस यग्ज में उसका कोई भाग है, उसे नोता भी नहीं दिया गया, यजि तेरी तरह वो फिया आजा, तो उसे ठक्के माल कर बहार निकाल दूँ बस बस अब नहीं सहा जाता, रदेश्वर, मैंने आपका कहाने ही माना, अब कौन सा मू लेकर आपकी शरण में आओ, है अगनी देव, तुम शाक्षी हो, जन्मो जन्म, मैं भगवान शंकर को ही पती के रूप में बाओ, हर हर महा देव जन्मो जन्मो आपका मांग में ख़िकर, हजी माता अगनी देव, तुम मैं जन्मो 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 अग्यागो फोफो, फीर्पत, नक्ष्प्रजापती के यदिंचा सरु नाष्कर दो, गर बात कर दो, जाओ जएक भूलाओ महामंत्री में प्रजापती दक्ष का नाश हुआ, मारे दर के देवतागन भागे जा रहे हैं देव लोग जीतने का यही समय है, सेना को इंदरपुरी पर चढ़ाई करने क्या गया दो, जाओ माँ, यह से देवराज इंदर का राज मुकुट, मैंने उसके गर्व का खंडन करके आपके अपमान का पूरा-पूरा बदला ले लिया अज मैं हर्से फुली नहीं समाती, वीर पुत्र हो तो ऐसा हो क्यों अंदर, यह लोग पसंद आया क्या कहने है माराज, चारों तरफ आनंद ही आनंद है पर सवाल यह माराज, कि इन हारे हुए देवताओं को रखा कहा जबे इन दुस्टों को आकाश में उल्टा लटका दो नहीं बेटा, हारे हुए शत्रों के साथ ऐसा बरताओ करना तुझे शोभा नहीं देता जैसे आपकी इच्छा मता जी, इन्हें हमारे सर्क से निकाल दो महामंत्री में सचमुची तुम्हारी हिमाया का प्रताब है कि देव लोग पर हमारी विजय हुई अब अपनी कला से हमारे लिए तीन लोग में ऐसे तीन दुर्ग बना दो जिन्हें कोई नजीस है जैसी स्वामी की आग्या महामंत्री जी दुर्ग बनाने से पहले छुपी हुई आपसराओं का नाज दिक्वाइए तब हम आपकी माया वाया को माने हाँ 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 महामंत्री जैसी स्वामी की इच्छा क्वईब है क्वाम ह्वबétais तीन आपसते दान हाँ कु क आत्यों र्लाऊ प्यπά पहले तो भोग विलास में जूम उठते थे और आप कानों में उंगलियां डाले बैठे हैं हर हर शम धोग मुली राज देख रहे हैं आप हमारी और देवराज इंदर की दुर्दशा द्या कीजिए दया हाँ वो तो है ही वरुंदे पर ये तो आप जानते हैं कि जो जस्किन सोतस फल्चा था करनी का फल्चक लिया मुनी राज अब तो कृपा करके स्वर्ग में कहीं थोड़ा सा ठान रहने के लिए दिलवा दीजिए स्वर्ग से तो हम मिकार ही दिये गिये और भूरोग में हमें जाने का अधिकार नहीं कब तक अधर लटके रहेंगे मुनी राज धीर ही रखिये देखता हूँ हर हर महाद है महाराज ये रिशी अभी तक देवताओं का यग्य करते हैं ये हमारा अपमान है रिशीयो अब देवताओं का नहीं हमारा यग्य होगा महाराज ये गंदर अभी तक देवताओं की इस्तुटी गाते हैं हमारे राज जमेरे कर्शत्रों के गुन गाना द्रोग है आज से हमारी इस्तुटी गाया करो महराज यह किनरियां कहती हैं कि हमारे रगन हो चुके हैं हमारे पतीदी जीरीत हैं इसलिए हम तुम्हारा शंसार नहीं बसाएंगी क्यों नहीं बसाएंगी इन्हें बसाना ही पड़ेगा हमारी आग्या है महराज अगर न मानने तो हमारी आपके अनमानने वाले को प्राण दंड दिया जाएगा जब खेरो पारत तुझे सत्ता इसलिए नहीं मिली कि तो अन्यार रत्या चार करे सिंघासन पर बैठते वाला प्रजा का भक्षक नहीं रक्षक होता सिंघासन पती जिस दिन रक्षक नहीं रहता तो मेरे लाज छोड़ दो इन सब को जो आज्या सैनी को छोड़ दो इने राजा लाजा वराण मीशी चोड़े ले बेटा राज इस तरह करना चाहिए कि लोग दिल से राजा मने नके जबरदस्ती मनवाना पड़े हर हर महादेव आप जैसी माताओं के दम से ही विश में अभी तब उजाला नहीं तो कभी का अंधेर हो चुका होता मनी राज हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं सेवा सेवा तो समझे तर अंतु बिचारे देवताओं को विश में रहने के लिए कहीं भी जगा नहीं जरा अपने पुत्र से कह सुनकर उन्हें स्वर्ग में थोड़ी सी जगा दिलवा दीजी ये कभी नहीं हो सकता मनी राज नहीं बेटा तुम तेलों बिजयता हो देवताओं को इस स्वर्ग के किसी कोने में पड़ा रहने तो नहीं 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 महराज देवताओं पर कभी विश्वास न कीजिए उंगली पकड़ के पोचा पकड़ लेंगे आज थोड़ी सी जगा मांगी है कल महल मांगेंगे और परसों इंद्रासर पिदाद जमाएंगे परवा नहीं मैं माता जी की आज्या का पालन अवश्च करूँगा देवताओं ने मुझसे भीग मांगी दे दूँगा थोड़ा सा स्थान ये मेरा बिगाड ही क्या सकते हैं मैं अजय हूँ अमर हूँ आप हस रहे हैं मुनिराज ये मुझे प्रमा जी का वरतान है तारक असुर को मारने वाला तरलोक में कोई पैदा नहीं हुआ जब किसी के सर पर अहंकार का भूत सवार हो जाता है तो वो आगा फिशा भूल जाता है असुर राज जो जन्म लेता है उसकी मृत्यू भी जरूर होती ब्रमा जी ने तुम्हें अमर रहने का वरदान देकर शिवजी के पुत्र के हाथों तुम्हारी मौत का विधान भी तो किया है याद है न मुनिराज शिवग की पतनी सती तो दक्षियग में जलकर भस्म हो गई अब कैसा शिवग का पुत्र और कैसी मेरी मरत्यू बिचारे भुले बाबा सती के व्योग में किसी पहाड की खोव में समाधी लगाए बैठे होंगे तुम नहीं हस रहे हस रहा है तुम्हारा हंकार जो हसते हैं वो रोते भी हैं कुछ बसंत की भी खबर है सती ने जलने से पहले क्या कहा था जन जन मांतर तक मैं भगवान शंकर को ही पती के रूप में पाऊँ तो असुराज सती का निया जन्म हो चुका जन्म हो चुका? कब? कहां? परवतेश और हमाले के घर भगवती उमा के रूप में अंधक ये लड़की जीव इतना रहने पाए हर हर महादे मन के बतियां मन ही जाने जग क्या जाने मन ना माने मन ना माने मन ना माने दूर कहां दूर कहां मैं ना लगाए का मम्मी बसाए तेरे सपनों नियाए बोलो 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 हाथों में कंगन पहनो पैरों में पायल डालो गले में हार परो सिंगार पिर आएंगे पी तमबबार पिर आएंगे पी तमबबार बोलो कैसी कही हाँ हाँ अच्छी कही बोलो सकी बोलो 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 सकी बोलो ना बोलो सकी बोलो कर में कंगन सोहे ना माला पे मन मेरा मोहे ना कर में कंगन सोहे ना जो दी वरगी मैं भी जो गिन जानू मैं तो जानू भभुत ला मन ही जाने चगू क्या जाने मन लो लो ने उमा लो ये अच्छे अच्छे गहनियार कपड़े पहन लो इस निख्रे में रूप पर ये चार चान लगानेगे अगर न पहनू पाँ तो भी बड़ी सुन्दर दिखोगी पर सोचो तो सही के ऐसा मन मोहन रूप क्या तुम्हें जोगन बनने के लिए मिला है क्या मैं सच मुच अची रूप बनती हूँ हाँ हाँ तुम्हारे रूप की छटा देखकर पुनम का चंदर भी शर्माता है क्या पुनम का चंदर कपड़े और गेहने भी पहना करता है नहीं तू समझी नहीं तू राजकुमारी है न अशा मनोहर रूप अशा दमदमाता ऑबन विधाता ने तुम्हें बारागन बनने के लिए नहीं दिया राजकुमारी फिर किसनले दिया है अरे इस पर पोई बली हार जाए इस पर मर मिते, इस पर अपना सब कुछ वार दे अगर भगवान ने मुझे पुरुष बनाया होता तो मैं बस बस रहने दो मुझे पुजा के लिए देर हो रही है लेकिन ये तो बताओ कि ये रोज तुम अकेली किसकी पुजा करने जाया करती हो हाँ हाँ तेरह हम भी तो सुने के वो कौन भागेश अली है वो है मेरे देव लेकिन हम माता जी को क्या जवाब देंगी आज दूर देश के राजकुमार तुम देखने के लिए जो आने वाले हैं तो आया करे मुझे उनसे क्या उनसे किसी के साथ सगाई रोगी ना तुमारी उनसे सखपन का नाता तुम जोड ले ना परम्रता पिप्रजा प्रतिपाल परवतेश्वाट श्रीमन महराज हिमाले ससाच श्रीमती महराणी मेना आमंत्रिद्रात तुमारों सही तदा रहे है अरी मैं घयाद आप क्यां करें उमा तो गई गई तो लेकिन कुई न कुई पाय तो करना हैं को अरी जाने उमा के बदले मंगला को सिंगार करा ला कर's विजया उमा कहा है जी अभी अभी आती है ऐसी गार करने गई है चलो रानी हमारा यहाँ ठेरना ठीक नहीं चलिए देखो विजया उमा से कहना के राजकुमारा को अच्छी तरह आधर सुथकार करे यह आप कोई स्विक्र न करे आईए आईए बैठिये तुमारी राजकुमारी सुन्दर तो है जी हाँ बिल्कुल आपके जैसी सुन्दर है तब तो ठीक है जरा इंसे कहो अपना मुख्रा तो दिखाए ते देख लिए मुख्रा अपरे। कि आईए तो आपम तेईटी कहाँ आँ प्रवेता कर दो कि अईर पस्ट माईक भान से उडते आरी कि अ पस्कुलिए ने वी बड़्राइए आठाकिक है आपको इसे आख़को प्रोड़ी समय की वही प्रफ़कों में फिर्ख़ध देख वह वोट तुझा के लिए आते है तो ही तो सतीमा है, आज मैंने बरे ध्यान से देखा, आखित पहचा मिलिया, चल, तू भी देख पर मैं उन्हें पहचानूगा कैसे, मुझे तो भगवान शेंकर ने सतीमाता के जल जाने के बात पहड़ा किया था ना अरे आहा, यह तो मैं भूल गया, पर मैं जो कहता हूँ, मिना विश्वास कर, चल देख ऐने सतीमा, बिल्कुल वो भी ऐसा ही किया करती थी, ठीक, ऐसा ही नियमता हूँ अरे अगले, एक बार कह दिया ना तुझसे, कि मैंने सतीमा को नहीं देखा, अरे हाँ, यह तो मैं भूल गया ओ प्रभू, भगवान तो न जाने कब तक यहीं समाधी लगाये बैठे रहेंगे, यह बीचारे साप कब तक बुके रहेंगे, कल मैं तुम सब के लिए दूद भी लेती आओंगी कुछ सुना, कल बगवान के बुजंगों को दूद मिलेगा अरे आइस्ता मुल, मैं अरे वो सुनले तो कल जान में हो जाए ना, और मैं भी कुछ मिष्टान नहीं अरे बोनु, चला कहां तु, इन से पूछने, क्या, कि यह सतीमा है न, सतीमा, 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 सतीमा क्या कहा, कौन हो तुम, मैं भगवान शंकर का गन, कुंगोदर, आपने मुझे नहीं पहचाना भला मैं तुमे किस तरह पहचाना तब तो सब जूट, क्या जूट, आप सतीमा नहीं नहीं, मैं उमा हूँ, पारवती उमा, पारवती, आप रहती कहा है वो देखो, सामने दिख रहा है न, वो ही मेरे पिताजी का महल है तो आप सतीमा नहीं, नहीं सब गुर मिस्तिर हो गया कॉंग, बूलते पर रोड कीजी यहां तक आये हो, तो भोजन करके ही जाना भोजन, विस्कान, नतु, पेड़े, मालक मुए, रवणी नहीं, नहीं, मैं अकेला नहीं आउंगा मेरा मित्र विर्बद्र भी है न तो उसे भी साथ लेते हो, अच्छा, विर्बद्र रह, विर्बद्र रह, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ हारे, हारे, महादेव प्रीट विर्बद्र विर्बद्र रह, जल्दी आओ जल्दी आओ थोड़ी से और डालिए थोड़े से लद्डू और थोड़े से पेड़े ला यह मुझे मना करता है वरना मुझे कोई हर्द नहीं अब सिर्फ थोड़े चावली दाना राजकुमानी जी वो भोजन कर चुके क्यों बेटी अच्छे तरह आदर्शत कर किया नो उंकर हाँ माता जी भोजन तो करा दिया है अब एक अपड़े देने जा रही हूं कपड़े? मला राजकुमार को कप्डों क की कर अ कली है कपड़ों की जुरत है माता जी भोजन के बाद दक्षय देनी चाहिए नै अब जाए ने राजकुमार जाने दीजै ना कपड़ों की जुरुरऊत है आप नहीं समेथी अब चलिजाए ना मीजेया आखर बात क्या है? सच बात तो यह है माता जी कि वो राजकुमर फिसल पड़े और सारे कपड़े भीग गए इसलिए कपड़े तो बजलना चाहिए मैं खुद चल के देखती हूँ मैं खुद चल के देखती हूँ मैयारी अब क्या होगा? मैं खुद चल के देखती हूँ यह लिजी दर्शीना और जदी जबी हवा हो जाए अब आज दिन तक खाने की जिरूत नहीं पड़ेगी तुस्ये कोई हर्द नहीं आज दिन के बाद फिर पधारिएगा अभी तो परस्थान कीजिए ओ यह आपकी राजकुमारी जी तो फूजा के लिए रोज आती है आप लोग क्यों नहीं आती अच्छा अच्छा वहराज हम भी आएंगी आप तो जाएए अच्छा वहराज यह कौन थे जी राजकुमार राजकुमार बहला ऐसे होते हैं राजकुमार सच सच बताओ क्या बात है जी राजकुमार तो चले गए चले गए क्यों उमा नहीं थी वहाँ जी थी तो जी वह अंदर भी थी और बाहर भी थी हम उमा मैं तुछ से पूछती हूँ कहां थी तू उमा उमा देंकी पूजा करने गई थी जी ये लोकुम अहीं थी जी उमा उन्हें वहीं से लाई थी याद रख उमा कान खोन के सून ले आज से तुन्हें महल के बाहर कदम रखा तो अच्छा नहीं होगा जयाई विज्या आज से इस पर कड़ी नज़र रखना नहीं तो जिम्यदार तुम होगी उतावजेपन ने उमा का द्या किसी राजकुमा से कर दिया तो हमारा सर्वनाश हो जाएगा और भगवान शंकर अखंड समाधी लगाए बैठें आखें खोलकर उन्होंने कभी उमा देवी को देखा ही नहीं अंधत कैसी रूपवती मनमोहनी यूती है जहने भी दीजिये महराज खान खान भरम में पड़े हैं अपने महल में इससे भी बढ़कर एक से एक भरी पड़ी है महल में तो क्या ऐसा सुंदर ये तुर्भवन में भी ढूड़े नहीं मिलेगा अंधक चलो प्रत्वी की ओद सुंदरी तुम बड़ी मनमोहनी हो सुना नहीं मैं तुर्भव का स्वामी तारका सुर हूँ होंगे तुछ पर परमपरसन हुआ हूँ वह होंगे तुर्भवन मोहनी मैं तेरे चड़नो में त्रलोग की संपत्य और वैधव निचावर कर दूँगा मुझे उसकी कोई जुलत नहीं अगर आप चाहे तो वह मेरी माताजी के चड़नों पे चड़ा दे कहां है तुमारी माताजी उस महल में अंधक ये महल किसका है परवत राज हिमाले का तो पर ये लड़की किसकी उनी की होगी और किसकी हो सकती है ठहर लड़की तेरा नाम उमा उमा क्योरे अंधक ये लड़की अभी तक जिन्दा है नहीं हाँ हाँ महाराज ऐसी अनुपम सुंदरी पर हाथ कैसे उठता महाराज मुझे जरा दूर की सुची मैं अगर इसे माट डालता तो ऐसी त्रिभून मोहिणी सुंदरी को आप देख कैसे सकते शाबाज अंधक है तो तु बड़ा दूर दर्शी उमा तेरे सुंदरी की दिवजोती पहाडों पर शोभा नहीं देती इसे राज महल में जगमगाना चाहिए जब मेरे प्रभू पहाडों पर रहते हैं तो मुझे पहाड ही भले लगते हैं अगर तुमने मेरा कहना न माना तो इस तल्वार से मेरी गर्दन उड़ादोगी तो उड़ादो मगर याद रखो मेरा कटा हुआ शीज भी मेरे प्रभू के चलनों पर ही चड़ेगा तुमारे सामने कभी नहीं जुकेगा नहीं महराज महराज प्रोत में आकर अनर्थ रखीजी जल्दी में काम विकारना बुधि माने नहीं फिर ऐसा सुंदर्र क्रिवन में कहां मिलेगा सुंदरियों के रिखाने के लिए दुनिया में और भी बहुत से तरीके हैं अंधक मुझे इसे पाना है इससे पहले कि यह उस योगी की हो जाए बताओ कौन से उपान हाँ महराज मैं मैं समय आने पर सब कुछ बताता जाओंगा पहली आपना क्रोध शांत कीजिए गुस्से में आप बड़ी विखरान वालें पड़ते हैं ओमा ओमा अब क्या जवाब देंगी तू नहीं जाने दिया था ओमा को क्या करती अगर ना जानी देती तो उमा के प्राण संकर्ट में पड़ जाते जा जा अभी बाते ने बना माता जी आप उंची जा जल्दी लेटते लग विजया उमा कहा है जी वो बड़ी गहरी नीन में सो रही है सो रही है बहला ये कौन सा वक्त है सोने का थे वक्त परण में तो नहीं नहीं उनके सर में बड़े जोर का दर्द हो रहा happier अनल माता जी जगाईंगी बड़ी सर्दी लग रही है इन्यों इसंके माता जी केसे कब कभी शूड़ रही है देखो कहीं जवर तुन है आया पड़ी रहने दीजी चल हाट पूजा तरने चली गई तुम्हें माना किया था ना फिर को जाने दिया उसे हम क्या करती उमा ने कहा कि अगर एक दिन भी मेरे देव की फूजा खंडित हो जाएगी तो मैं प्राम दे दूगी हम क्या करती है हम क्या करती देखो किसके पुजा किया करती है उमा को साथ लेकर या आना खाली लवटी तब पैर तो डालूंगे दोनों के कैसे सुन्दर पुश्म मेरे देव को ये बहुत प्यार है तेखा महराज सुन्दरियों के रिजाने का उपाए वा वा अंधक लीजिये महराज अब मैं भावरा बनकर उसे सताने जाता हूँ वो सहायता के लिए किसी को जरूर पुकारेगी उस वक्त आप पहुँचकर बाकी का काम सभाल लीजेगा इस तरह यहां सहायता करने वाले पर जरूर मोहित होती है ठीक परन्त देखना कहीं उसके डंक न मार देना ये में ख्शमा नहीं करूँगा अरे महराश नहीं गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन-गुन नेनों में चेन नहीं है, सब के दिन कोई बैन नहीं है हार पुनी के लिए गुंथने पूलन घेर बिठाए, तुम कौन समय दालाए गुन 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 जन करता भौरा तुम कौन संवे साल आए मेरा मन डोले ये डोले वो क्या बोले रे दोले मेरा मन डोले रे डोले मैं उनके मन भाई हूँ क्या ये गित तूगाए तुम कौन संवे साल आए गुन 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 जन करता भौरा तुम कौन संवे साल आए तुम कौन संदे दालाए, तुम कौन संदे दालाए राज कुमारे अरे, ये तो चली गई ये क्या महराण पर फर फड़ाते और गुन गुनाते तो मेरे अंजल पंजल धीले हो गए पर आप अपनी जगह से तस्य मस न गुए न तुमने उसे डराया और न वो चीखी ही तो बताओ मैं वहाँ कैसे पहुँचता अरे महराज, आप ही नहीं तु कहा था कि दंक न मारना फिर मैं क्या करता सच मुछ अंदक आँखों से रूप सुधा पान करते करते मैं अपनी ही सुधवुद खो बैटा अब उसे पाना है सुचता है और कोई उपा सुचता है अरे, ये क्या अंधक यही तो है महराज इस्तरिया इसी वेश की पूजा किया करती है अब देखिए अपनी कैसी पूजा होती है आए तुम लोग जाओ, मेरा पीछा नो करो मगा हमें तो माता जी की आ गया है हम तो जरूर देखेगे कि तुम किसके पूजा क्या करती हो अरे, देख देख यहाँ एक नहीं, दो-दो सादू है तो यही होंगे चल जरा देखें तुसरी कैसे है वो जरूर देखना चाहिए, फिर माता जी को भी दिखाएंगे जो चल प्रभू, एक बात तो आखे खोल कर दासी पर क्रिपा दरश्टी कीजिए आ गया हो? जी हाँ, आभी आती है, बता ही नहीं है देखाई हो, किसकी पुजा क्या करती है जी हाँ, देखाई माता जी, एक नहीं, वहाँ दो-दो सादू है दो-दो सादू? हाँ माता जी, लेकिन दोनों के दोनों धोंगी निकले अजी की आइसी परिचे ली, कि दोनों ये बात पड़िया उमा, मना करने बर भी आज तू फिर चली गई उमा, महरानी, महराज, ए राज कुमारी है इसका विवा हमारे प्रतिष्टा का सवाल है मगर महरानी, अब मैं कुछ सुना नहीं चाहती प्रतिहारी, देखो, आज से उमा अपने कमरे में बन रहेगी तुम्हें पहरा देना होगा, समझी? जाओ से भगवंग, क्या आज मेरी पुझा अथूरी रह जाएगी? अगर मैंने मन, बचल और कर्म से आपकी सिवा और भक्ति किये हो अगर मैंने आपको अपना इश्दियो माना हो अगर मैंने आपको और अपना सब कुछ निचावर कर दिया हो तो मेरी विपत्ति तल जाए मुझे आपके चर्णों तक पहुँचने का मारू मिल जाए तो मेरी विपत्ति तल जाए काम देव से कहो भगवान शंकर की समाधी फंग कर दे काम देव से? हाँ, इसके सिवा और कोई जारा नहीं एक और भगवती उमा की माता की हट दूसरी और दुष्ठतारक सुर और तीसरी और भगवान शंकर अखन समाधी रगाये बैठे हैं इसलिए कामदेव से जाकर कहो कि भगवान शंकर की समाधी भंग करके उनके हुदे में भगवती उमा का प्रेम पैडा करे कि भगवान शंकर कि भगवान शंकर का प्रेम पैडा करे जाकर का प्रेमे जाकर को लू झाल कर दो झाल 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 नाथ, आज आपने दासी पर क्लिपा दश्टी की, आखो भाग्यो मेरे देवी सती, वर्षों के विजोग के बाद आज तुम मिली नाथ, मैं उमा हूँ ये कैसे प्राओ, मेरे एरदे में ये रूप का मोख किसने उत्मन किया मैंने प्रभू काम देओ, तुमारा ये साथ बड़ा अनर्थ हो गया अब क्या किया जाए, अभी तक तो भगवान शंकर भगवती उमा के सामने थे, अब वो भी अंतरधान हो गए तुम लोग चले थे अपना कल्यार करने, क्यों, कैसी मुंकी खाई, अरे महराज, आप जैसे प्राक्रमी और ठाकिशाली के सामने इनकी दान गलती, काम देओ को भेजाता, डूपतों ने तिनके का सारा लियाता, हे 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 तुम लोगों को हमने अपनी माता के कहने से सर्म पड़े रहने दिया, तो तुम हमारी ही मौत का सामान इखटा करने लगे महराज, शंकरजी तो अलोब हो गए, और विचारी उमा वही मरिसी पड़ी है अंधक, ऐसी तुर्भवन मौहनी सुंदरी को इस तरह पहाड़ों पर पड़े रहने देना उचित नहीं जाओ, परवतराज हिमाले से हमारे लिए उमा का हाथ मांगो महराज, आप मिशिंत रहिए, ये काम सेवत पर छोड़ दीजिए, मैं सब ठीक कर लूगा कंकर कंकर से मैं पूछू, शंकर मेरा कहा है कोई बताए कंकर कंकर से मैं पूछू, शंकर मेरा कहा है कोई बताए शिखर शिखर से पूछ रही हूँ, शंकर मेरा कहा है गोरी वर गंगा धर हर हर, शंकर मेरा कहा है कोई बताए ओ नील गगन की चंद्र कला तू रहती उनके पास धला मेरा कहा गया पी तम बतला मेरे बिखरी का हम बनाए कोई बताए कंकर कंकर से मैं पूछू, शंकर मेरा कहा है कोई बताए हौले हौले चल पनी धर हौले हौले चल मैं भी तेरे तंग चलूं तू हौले हौले चल तू लिपतेगा कले साम के मैं चरणों में रह लूं मेरा धन जिवन हो जाए कोई बताए कोई बताए आरा हारा हारा माहा दे मुनिराज, मैं रिष्ट देओ मुझसे क्यों रूट गए भगवान शंकर वैभाव, रूप और योवन पर नहीं रिष्ट देओ फिर मैं उन्हें कैसे रिजाओ तब करके मैं उनके लिए सब कुछ करूँगी मुनिराज तब करना आसान नहीं राजकुमारी और वो भी तुम्हारी इस कोमल काया से गर्मियों में चलचलाती हुई धूप वर्शा में ओलों और पानी की बोचाड सर्दियों में गला देने वाली बरफ ये सब तुम कैसे सहन कर सकोगी जंगली सीहों, भेडियों और रीचों के भेंकर नाथ सुनकर जब बड़े बड़े वीरों के छट्टे छूड़ जाते हैं तब तुम्हारी क्या दशा होई फूल को पाना हो तो काटों से दरना क्या मनी को पाना हो तो सापों से दरना कैसा जब मुझे भगवान को पाना है तो इन दुखों की कोई परवा नहीं जनम कोटी लगी रगर हमारी वरू शंभू न तो रहों कुमारे कल्यान क्या हुआ अंधर? क्या कहूं महराज? तो सगाई पक्की कर आए बिलकुल पक्की आपकी भी और अपने भी परवत राज ने विवा का मुहुर्थ कब का निकाला? और तो सब ठीक है महराज किन्तु कन्या ही घर में नहीं है कहां गई वो? तब कर दे तब करने की क्या आवर्शक्ता? जब हम स्वयम उमा के चरणों पर जुकने को तयार है किन्तु आप के लिए नहीं तो मेरी मृत्यू का पूरा थामान हो जाएगा जाओ, उसे उठाना आओ आओ, नमाशिवा आओ, नमाशिवा आओ, नमाशिवा आओ, नमाशिवा मैं इसका तब भंग करके ही छोडूँगा क्या मैं इतना तर्पूचू क्या मैं भी जाती हुट क्या मैं ऑर्पूपू कि बादी कर दो पहां से गदित। क्या मैं पन्धिंद्द्थ जे अधा, मैं किसे हो प्रोपी जारी करती तैं already मैं किसी किसी बरी मैं कि हहाा जारी की जो आरी, कि हो घार वा अनदग तुम्हा कहने क्यों आए, उमा कहा है, चाहा कहूं महराज, उसे उठालाने तो मेरे बाए हाथ का खेलता, परकिन तू किसको उठालाने की बात कर रहे हो अंदग कुछ नहीं माताजी, वो तुम्हें यूही जरा दालम टोल करने की कोशिश न करो, मुझे सब कुछ मालूम है देखो बेटा तारफ, ऐसे खुशामतियों की चाटुकारी से, तुम विधाता के वर्दान से प्राप्तुई शक्ती का दुरूपयों कर बैठोगे इतना याद रखना, कि किसी की बहु बेटो को उठा लाने का ख्याल भी तुमने किया, तो तुम्हारा कल्यान नहोगा नहीं नहीं माताजी, आप विश्वास रखिए, आपकी इच्छा के वरुद, आपकी आग्या के बिना, आपका पुत्र कुछ नहीं करेगा शिरंजीव रहो बेटा, तुम्हारा राज अमर रहे देखा माहराज, मैंने ठीकी किया, मुझे तो विश्वास ही था, कि उमा को उठा लाना, माताजी कभी पसंद नहीं करेगी हाँ, वो तो इसे नापसंद ही करेगी, मगर मुझे तो मेरी मौत दिखाई दे रही है वो जिन्दा रही नहीं सकती, बिलकुल ठीक, तो बस फिर आप चैन्ट की बंसी बजाएगे रुत अनो की प्यार अनो खा, तेरा मेरा साथ अनो खा, आओ सा जनुवा चुपके चुपके आओ सा जनुवा चुपके चुपके रिम जिम रिम जिम मेहा बर से गाए पापी हा जियादादर से रिम जिम रिम जिम रिम जिम जिम रिम जिम रुक अनो की जार अनो खा, तेरा मेरा साथ अनो खा, आओ सा जनुवा चुपके चुके बाउस जन्वा चुके चुके चली हवाशी कल सरसाती श्याद प्याद की आग लगाती चली हवाशी कल सरसाती श्याद प्याद की आग लगाती दर्स बिना मैंना अपुलाएं कौन फीत के गीत सुनाएं तु अन्याखी चारत अमोखा तेरा मेरा सात अमोखा आवस जन्वा चुके चुके आवस जन्वा चुके चुके और मेहस जन्वा थ्याद सिवब्धर आवस जन्वा हु उन्वासी अंव erst लाईं हंवस घर उन्वा तेरा के चुके बित कynen लुके चुकेर आम नमाशिवा, आम नमाशिवा, आम नमाशिवा, शैल कुमारी, तुम जैसी रूप पती कन्या को किस बात की कमी है, जो ऐसा तप कर रही हो, पती की प्राप्ती के लिए, तुम आप इतनी सुन्दर हो, कि तुमें पाने के लिए पती को तप करना चाहिए, फिर वो कान ऐसा निश्ठुर है जो तुम से इतना तफोर तफकरा रहा जिनके नेत्र की ज्वाला से काम वस्म हो गया उन्हें के लिए मैं इस सब कर रही हूँ मगर उन फोले नाथ की क्रिपाद रस्टी मुझा भागन पर अभी तक नहीं पड़ी अरे हाँ वो भूत नाथ उसे तो मैं अच्छी तरह से जानता हूँ उसके सिवा तुम जैसी कॉमलांगी से इतनी घोर तपस्या कौन कराएगा अरी पगली तु उसके लिए अपनी फूल समान कॉमल और चंदरमा समान शीतल काया को क्यों गलाए डाल रही है अगर मैं इसे भी कठोर तप करके सूक सूके दूज के चंदरमा की कौर जासी बन जाओ और भगवान शंकर मुझे अपने जटाओं में स्थान दे दे तो इसे मैं अपना परम सोफा के समझोंगे अरी मूर्ग शोकरी कुछ सोच तो सही जब तेरा कौमल हाथ शंकर के विक्राल हाथ से मिलेगा और उसके शरीर के सांप फुनकार मारेंगे तो तू कितना घबराएगी वो ठहरा समशान भटकने वाला उसके साथ चलने में तेरे कौमल पाउं चिल जाएगे और जब वो घाथी का चमरा पहन कर तुझे अपने बुढ़े बैल पर सवार कराएगा तो लोग कैसी किली उड़ाएगे तुझे कितनी लजजा आएगी कभी इसका विचार किया है तूने अरे मैं तो तेरी भलाई चाहता हूँ अगर तुझे देव गंड से ही विवा करना है तो देव लोग बहुत से हैं ये देख ब्रह्मा ये विश्नू ये इन्द इन में से जो तुझे पसंद है वो लाज़ू मगर उस भूतनाद का ख्याल छोड़ दे कहाँ चली शेयल जब जिस स्थान पर मेरे भगवान की नीदा होती हो वो स्थान अब मेरे तब करने की योग नहीं रहा ओमा मेरे प्रबू मेरे नाथ देवी तुम्हारे तब पर गुनने मुझे रिज़्ा लिया है अब मैं तुम्हारा हो गया जाओ अपने पिता से स्वेंब रचाने के लिए कह दो मैं उसमें आऊंगा आप आएंगे प्रबू हाँ जरूर आऊंगा मगर मुझे पहचान दे ना देवी पहचान दूगे हाँ महारे वह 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 शच मुझे ऐसा आनंद विलास और उत्सो अहाँ इंदरपद को ही शोबा दे सकता क्यो नहीं मुझे राज क्या आनंद और उत्सो मनाना देवता ही जानते हैं हाँ भई ठीक है मनाते जाओ मना कौन करता देवगन ने रंगरलिया मनाई तो उसका फल भुगत रहे हैं समय आने पर तुम भी भुगतोगी तो क्या मेरी दशा उन धूरत देवताओं के जैसी होगी हारगीज नहीं महराज उनसे भी बुरी चुप मुझे मुनिराज आप घूमते फिरते हिमाले परवत तो अवश्य करे होंगे हड़ी और उनसे अवश्य करे देवताओं के पास जा रहा हूं स्वेंबर उनसे परवत राई ने स्वेंबर रचाया उननंगे सर भिकारियों को निमंत्र न और मुकुट धारीत रोकी ना तारका सुर को निमंत्र नहीं हर हर महादेव अंधक हम स्वेंबर में अवश्य जाएंगे हमारे सब सेनापतियों को अग्या दो कि हिमाले के महल में शिव और उसके गण कोई भी न गुजने पाएं हम देख लेंगे कि उमा हमारे गले में वर्माला कैसे नहीं डालती किरानी कब आएगी तू आई रुत मस्तानी कब आएगी तू बिती जाये जिंदगानी कब आएगी तू चलिया तू चलिया मेरे तपनों की रानी कब आएगी तू आई रुत मस्तानी कब आएगी तू बिती जाये जिंदगानी कब आएगी तू कब चलिया दिंदगा चलिया येगी तू तू एगी तू जया ूगी तू रो कब दू था क्क्यारीक कब आएगे तू व merging तू आएगी तू कब रह ंन्मस्तानी कब !! कर दो नरू झाल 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 मेरा अपमा देखता हूं माला किसके गले में पड़ती माला पेखने वाले की करदन मेरी तलबार ना पेगी हर हर महादेव मुनिराज आपके मुपर हजी क्या परभा और आतंख हैतार का सुर्पा ये गर्ब ये अकड़ और ये अंकार वाह मुनिराज अब ये तक भगवान शंकर का कोई पता नहीं नमस्षवाय जबो नमस्षवाय कर दो पताने अबरा ये जबोरा के अबरा ये वाले कि ये मेरी पाले के कि ये कर गे लगे हर हर शंभू बंबो ले नाथ तार का सुर्ख संभालो अपनी तल्वार अभी इसकी गर्दन भुट्टे की तरह उड़ा दूँगा और ये पापरे अपनी तल्वार तो देख लीजी पहले ये तरलो की नाथ तार का सुर्ख का अपमान है और बाराएज अपना मुखर तो देखिए ये सब इंदर जाल है मैं इस बटक को अपनी भुजाओं में जगड़कर मचड़ डालूगा असुराज फैलाओ बुजाएं जोर आजमाओं महाज ऐसे मौके पर तो नौदो क्यारा हो जाना चाहिए हाुछ फैसे मौके थाजमाओं महाज महाज मौक कर दो कि अ जूदे आज़ा कर न दो को अजय कर दो वे ज़ाई है क्या हुआ भूदा, वालक आप पुत्र मेरा गलाब उठ रहा था अंदक तो महराज उस पालक को जन्म होने से पहले ही अम उमा को क्यों न उठा लाए परंत बाताजी मुझे ऐसा कभी नहीं करने देंगी अंदक अहाँ ये आप क्या कह रहे हैं हम माताजी के कानों तक ये बात जाने ही क्यों देंगे ठीक है चलो सारफ भग्वती उमा को उठा लाने के बद्दे तु भगवान शंकर की शरण जाओ वही परमेश्वर है उन्हें तुम्हें बचाना है तो बचाएंगे और माना है तु मारेंगे परंत उमा उमा के फुतर के हाथ हमेरी मरत्यू जो होगी लेकिन बेटा परंतारी को माता समान समझना चाहिए परस्त्री बन खुदरुष्टे रखने वाला कोई भी जीवित न रहा मा मेरी भलाए इसी में है के उमा को हर लाओ अपनी भलाए के लिए सब कुछ करना हो जित है मा मा के आग्या के विरुष्ट जो कुछ भी करना हो करो लेकिन याद रहे कोई भी माता पनारी पर कुदरुष्ट रखने वाले पुत्र के कल्यान कामना कभी नहीं कर सकती महराज आप बैठ क्यों गए मा की आग्या के विरुष्ट जाने की हिम्मत नहीं पड़ती अंधक महराज अगर आप आग्या दें तो हम उमा को उठा लाए और अपनी पट्रानी बनाए आग्या है शंबनिशम जाओ मत गए शंपन्हा ढवरमेस मत बीन जानाए आपाव स्वह बनाए आगर मत श्रon बन्हाजव Best जए है मत श्तॵजजम पट्र्व्र है मत श्तॵजम झ़ए है आपाव रावर ठावर तुजम पट्र sc הש जए है आपाशब ग्र मत टूजम मत तर् aiए है कितनी संदर जोपड़ी है चारो और कैसे शांती है किसी भी स्त्रीगो अपने स्वामी की छत्रचाय में इस दिक और क्या चाहिए तुम्हे तो संतोष हो गया देवी पर मेरा जी इस चार दिवारी के बंदन से घबराता तो फिस मसान में ही दूनी रमा का पड़े रहना था न गर गरहस्ती के जंजाल में पड़े ही क्यों गंठ बंदन के बाद बंदनों से घबराना कैसा अगर तुम्हे यहां अच्छा लगता हो तो मैं मना थोड़े करता हूँ पर मुझे तो कहीं एकांत में ही समादी लगानी पड़ेगी नीचे पहाड उपर नीला आकाश किसी कलकल करती बैती हुई नदी के कनारे शीतल मन पवन के ज्वाँ के आते हूँ बस बस जाएए नो वही लगाई अपनी समादी तुम भी तो साथ चलोगी न देवी जी नहीं मेरा जो बस चलेगा तो मैं उल्टे आप ही को यहाँ तक खीच लाऊंगी जरा देखते जाएए ये बात योगी राज अभी तो आपने उमा के प्रेम और भक्ती को ही देखा है उसके मोहबानों के शक्ति को नहीं देखा अब देखिए आप चलकर मेरे पास आते हैं या मैं जुम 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 चली जाओं मैं तप उनका छड़वाँ जी आखो खोल के शिव जी बोले बनो हमारी रानी जी रुम जुम रुम जुम रुम जुम चली जाओं मैं तब उनका छोड़वाओं जी आखो खोल के शिव जी बोले बनो हमारी रानी जी जुम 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 तुम्हर मदेव जी गंगा पार्वती भिलनी को क्या करिये जी भिलनी को क्या करिये जुम पार्वती को पियर भेज दू गंगा लाए पानी जी जुम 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 चली जाओं मैं तप मुन का छोड़वामू जी आख खोल के सिव जी बोले बनो हमारे रानी जी जुम जुम नहीं मा देव जी मैं न बनोंगी रानी तुम्हारी रानी तुम्हारी रानी जी गले तुम्हारे साप जहरल देख मुझे डर लागे जी जुम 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 चली जाओं मैं तप मुन का छोड़वामू जी आँख खोल के शिव जी बोले बनो हमारी रानी जी सरपों को मैं दूर हटाऊं मोती माला पहनूं जी मैं मोती माला पहनूं जी तुम जो कहो तो भब तुभ छोड़ू चंदन लेप लगाऊं जी जुम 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 चली जाऊं मैं सपून का छोड़ू आमू जी आँख खोल के शिव जी बोले बनो हमारी रानी जी जुम जुम चलो हमारी कुटियां में चलो हमारी कुटियां में योद संद रहो मेरे शिव जी पावन होगी कुटियां मेरी आएंगे जब स्वामी जी रुम जुम रुम जुम रुम जुम चली जाओं मैं सपून का छोड़ू आमों जी आँखो कोले के सिव जी बोले बनो हमारी जानी जी बचाओ, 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 बचाओ कहा है आप देवी यूँ पागलों की तरह अपने अर्धांग को पोकारती हुई क्यों भटक रही हो बड़ा धर्म संकटा पड़ा है मुनिराज शुंग और निशुंग रोशियों के खुन के प्यासे हो रहा है और भगवान भोलानाथन जाने कहा समाधी लगाए बाती है तो इसमें इतनी चिंता गरने की कौन सी बात है जगदंबे आप भी तो विश्वनात की अर्धांग नी है और फिर महराज हमाले की पुत्री को शस्तर आसर विद्धय थोड़ी ही सिखानी पड़ेगी आप ही जाकर उन पापियों का सम्हार कर डाली है मैं? क्या मैं सच मुझे ऐसा कर सकूंगे? निसिंदे आप इसी वक्त रवाना हो जाए माता और जाकर बेचारे रिश्यों का उध्धार कीज़े अर्र नारजी ये क्या कर रहे है चलिए, मैं स्वेम उन्राक्षा सोखा सम्हार करूँगे माता जी मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ नहीं कुम, प्रभु कहीं समाधी लगाए बैठे हैं तुम उन्हे खोज कर उनकी सिवा में रहना अगर सूरज दूबने तक मैं न लोटू तो वीर भद्रा को साथ लेकर मेरी खोज में निकलना मुनिराज, सच सच बताईए आप हमारे पक्ष में हैं ये आसुरू के आपके मन में ऐसी शंका की उठ्थी वरूं दे आप तो जानते ही है मुनिराज कि शुम्ब नशुम्ब का इरादा भगवती उमा को हर ले जाने का हाँ, लेकिन देखना ये है कि इसमें अशुरू किसका होता है जिस तरह आपके अपने सुर्ग को अशुरू से मुक्त करना है उसी तरह प्रिथ्वी को भी राक्षसों के अत्याचार से मुक्त करना ही पड़े इसी लिए मुझे जगदंबा को फेजिना पड़ा शेव शम्भू, शेव शम्भू ऱप राक्षसों के अजगने से मुक्त बादे जेव्दंगने जाए इह इद नेथ हुआ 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 है देख ले मेरे फूंतिये के फूंतिये राक्षस पैदा होगे हट छोट कर समा महाराज के सरण में आप और उनकी बढ़्मानी बनकर वो जुणा ये दर्थी मारता ये राक्षस आगे बनने न पाए मेरे काली का स्वरुप से इसके रख की बंदे तुसे बिना इराक्षस नहीं मरेगा ये काली ये काली ये काली इसके बड़े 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 रख तभी जिस तरह मारा गया कि लहू की एक बून भी जमीन पर न गिरी पर अब क्या किया जाए क्यों लेकी उपा है उसे मायावन में फसा कर ठिकाने लगा दे देखो भया वो खरिये उसे मायावन में ठीज लेना चाहिए ठीक है तुम आदरी शोकर उन दूशियों के तरह चिक्त चिलाते आगे आगे चलो यह तरंट तुम्हारे पीछे आएगी मैं भी इसाथ रहता हूँ ब्यार्या conjunकर 12. What 5 सब् cane wat 5 मां पतरव olduğunurell नहीं गना पतरव 22. 2 अधीं गांने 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 अधीं गांने sब्स ह Communist सब्प promotes balconaire हैं गांने गांना गूल सुमांना हैं burgfaश औा मौनorte का पयों पते हंना हैं एम खदाओो डांने गांना गांना इस माया महल से भाग निकलने की तुम्हारी सारी कोशिशे बेकाव है सुन्दरे हमने तुम्हें अपनी पट्रानी बनाने का पकाई रादा कर लिया और तुम्हें भी सोच बिचार करके फैस्टा करने के लिए थोड़ा वक देगे पर तुम मेरे सामने आओ तो मैं समझा कूँ ना कि कैसे वीरों के साथ मझे लोहा लेना है बात मंदूर हो तो अभी सामने आए वरना यहीं सर्चर कद्बे मौत मरोगी भी सामने मालूम होता है तो यहां डर्मे वर अशी क्या बात है हाँ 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 हुआ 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 हु आप आप मैं आप आप अप आप आप अप वो लाक्सस कहता था अंदर जाके बाहर कोई आई नहीं सकता हुआ हम अंदर भी आ सकते हैं और बाहर भी जा सकते हैं देखो क्या करूँ तुमारे लिए सिर्फ ये की रास्ता है हमारी पटा नहीं बन जाओ अगर कैना ना माना तो याद रखो ये गुरुशी जिन्दा ना बचेगा और तुमारे पैसाने वाले उन दोनों ढोंगियों का भी ये ही आलोगा जाओ जाओ बोले नात से निराला गौरी नात से निराला कोई और नहीं बोले नात से निराला कोई और नहीं पुनिका डम रू डम डम बोले अगम निगम के भेद पोले ऐसा भक्सों सा रखवाला कोई और नहीं बोले नात से निराला गौरी नात से निराला कोई और नहीं बोले नात से निराला कोई और नहीं पाया जब जब करवत बदले पाप चमकते अगले पिछने पैसा जोक जगाने वाला कोई और नहीं बोले नात से निराला गौरी नात से निराला कोई और नहीं तुमने जग का कश्ट मिटाया मुझको सामे के उद सराया अब तो मुझे बताने वाला कोई और नहीं बोले नात से निराला गौरी नात से निराला कोई और नहीं बोले नात से निराला गौरी नात से निराला कोई और नहीं बोले नहीं चक्रा क्यों गई, इन राक्षिसों की मृत्यूं तुम्हारे ही हाथों है इसी दिए तो तुम से लड़ जगड़कर मुझे समाधी में लीन होना पड़ा था इतने महान और समर देवताओं के होते हुए भी एक अबला के हाथ हो उनकी मात आदेवी, सत्ता के मद में चूर होकर इन नराधमों नारी शक्ती के प्रभाव को तुछ गिना था इसलिए इनकी मृत्यू का विधान एक अबला के हाथों हुआ और इसलिए ब्रह्मा, विष्णु और महेश के तेज को इकठा करके शिफशक्ती के रूप में तुम्हारा निर्मान हुआ परन्तु इन दुष्टों ने माया फेलाकर मेरे सामने ना आने का प्रपंच रचाया है प्रभू लो ये निवार नास्त, इसका प्रियोक करो, राक्षी सी माया का परदा हट जाएगा धन्या हो प्रभू लो ये लुक है लो झाल का परदा के रूप प्रपंच प्रभू एकुति आफ़े, टमासरे, आफ़ेका सब्सक्रशना डरलका में अज़ँ प्रमारादेर् आस्ता मनि राज हमारे महराज बड़ी गहरी निज्रा में सो रहे हैं ठीक गधा उल्लू और मूर्खनर दिन रात सुक्की नीन सोते रहते बहला हमारे महराज क्यों न सोय जो काटा खटक रहा था वो निकल गया उमा या तो शुम्बनिशुम की रानी बन गई हो या खतम हो गई हो खत्म कुछ बसंद की भी खबर है उमा नहीं तुम्हारे शुम्बनिशुम खत्म हो गए क्या कहा शुम्बनिशुम खत्म हो गए हां तुम यहां सुक्की नीन सो रहे हो और वहां तुम्हारी मौत जन्म ले रही मैं आपका मतलब नहीं समझा मुनी राज मतलब ये के भगवान शंकरे घर पुत्र का जन्म हो चुका सब लोग उत्सो मना रहे हैं चलो चल के देख लो चलिए मुनी राज उलू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू-लू खेलो पालना के सारे जग को तो झूझना बवन पालने पे मेरे लाल जुला जूला ना खाल रे, आयो मुझे अंग्ना में लाल जू काले बाधनों से काजन मां बवन डू अन्य लाए लाल में नमें लगई ओ अलने ऐो मुदे अंगना में लालने आयो मुने अंगना में लायो ने दादी लाई मोर ने दादी लाई मोर ने और दादा लाए मो जोता जूले पानी जूले जूले बनके पांदी जोता जूले मोता जूले मोता माती जोता जूले मोता जूले जूले मोता माती बलू जूलो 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 बलू जूलो आलरे आयो मुने अंगना में लालरे आयो मुरे खंगना मे लालुबे आपकी आज्या मानकर मैं रुक गया था शंबनिशंग की जगे उमा को उठाने जदी मैं स्वेम जाता तो तो तेरा भी नाश हो गया होता माताजी बिल्कुल ठीक कहती है जुब रहे मुखकत में नहीं माँ अब तुम्हारा कहना नहीं मानूगा उमा और उसके पत्र का और शिनाश करूँगा मा की च्छा के वृत हाँ देखो तुम तुफान और आंजी के तरह भगोला बनकर कुमार को हाँ में उडा ली जाओ और खुब उन्चे आकास से पटक कर खतम कर दू अमारको कर दे गए मारी बालतर नzelfतर से लीख़न एपन कर फो जए ऑचाए ले लेगा आपगवार कुमार कुमार कुम मार कुआ लेगए दार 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 आर्वार o Aldo आरे व परे न पत्तर अर। जोल्पार कुके बढाए लीए जा लागवार पागवावण पागवावण स 1995 स अग parlar पागवावाव अखवाव अगवावण लो ठागवावाव ऩट म करे कש अर्य मत रसंवी महामंत्री मैं तुमने उस बालक को खत्म कर दिया ना हा महराज इसमें पूछरे की क्या बात है ये काम तो आपने महामंत्री को सौपा था अब चैन की निद्राप सो जाईए मगर मुझे विश्वास नहीं एदिया आपको विश्वास नहो तो आप स्वेम मेरे साथ चल कर देख लीजिए महराज हाँ ये ठीक अपनी आखों से देख लूँ तब ही संतोष होगा पधार ये महराज रभू कहीं से भी ढून लाई है मेरे बच्चे को मैं उसके बिना जिविद नहीं रह सकती शांत रहो देवी धीरिच से काम लो एक साधार निस्त्री की तरह विलाप करना तुम्हें शोबा नहीं दीता सारे संसार को तुम अपनी ही संतान समझो भिक्षाम देई भिक्षाम देई साधू बाबा मेरा एक लोता बच्चा आंधी में उड़कर खो गया है आशिरवाद दीजे की मिल जाए हमारा आशिरवाद है मैया कि तुम्हारा पत्र तुमको अवश्य मिलेगा आपका आशिरवाद सकते हो महापुरुष तथास ये क्या किया महाराज ये कैसा आशिरवाद दे डाला साधू वेश में आशिरवाद दे नहीं पड़ता है और फिर मेरे जैसे घौमी साधू का आशिरवाद कहीं ठल सकता है आशिरवाद पाने वाला अगर शिपूर नश्रद्धा के गहन करे वो अवश्य भलता है महाराज महामंत्री इसी समय तीनों लोग में गुप्चरों को भेज कर उस बालक के उमर के तमाम बालकों को पकड़ लाने क्या गया दो आग्या महाराज बहुत ठीक है भविश्य चेता सदा सुखी किन्तों महाराज उमा को आपने मया कहा ये न भूलिएगा ये तो मैंने उसे चलने के लिए कहा था इसका नाम रखेंगे कार्तिके हाँ कृति काउ कापुत्र कार्तिके संभालो अपने कुमार को संभालो आसूर कोने कोने से नने नने बच्चों को छीन कर ले जा रहे हैं ये तारा गणे असुरो को रोको कि अपने कार्तिके किम तिमा तिम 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 तारे किम तिम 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 तारे चिम्टिमा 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 चि तिम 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 तारे ताज मुरा नाशे और नाचे से जनिया फिल मिल के तारों की नाचे नगर या तिम किम तिम तिम तारे तिम किम कारे ललात के मध्य में बाई यांक, नाक की नोग, दाई यांक बाई का अंगा, एांक, वांक बाई में अप्राओक सेले मॉणी के का लिए याड़ ने बाई यांक बाई अका अप्रा-दियर ही मारे, मियात, उना हूत हर हर शंभू, हर हर महादे, जान पड़ता है कोई उत्सव मनाया जा रहा हा मुनिराज, आज हमारे महराज कुमार के मृत्यू की साथ मी जैनती मना रहे है अब हमारे महराज की मृत्यू का काटा बिलकुल दूर हो गया अच्छा, तो ये बात है, तो तुम्हें इस बात का पूरा-पूरा विश्वास हो गया क्यों नहीं मुनिराज, कुमार के बाद अब हमारे महराज का कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता कहते तो ठीक हो, परंतु छोड़िये न ये अरंतु-परंतु की बाते मुनिराज, साफ साफ कहिए न कि उस धूनी रमाने वाले की ओर से अब आपकी भी श्रद्दा जाती रही भगवान सदाशिव तो सर्वशक्ति मान है देख ली उसकी शक्ति, पुत्र से हाथ धोया और पत्नी, पुत्र शोक में अब तक मर रही मुनिराज, अगर मैं चाहूं तो सर्वशक्ति मान की वही दशा हो जो इंद्राज देवताओं की हुई है कैसे गर्व की बाते कर रहा है बेटा पुत्र व्योग में मरती हुई माता के दुख में तो इतना खुश है बड़े अधर्म की बात है मा, जिसके हाथों तुमारे पुत्र की मरत्य होने वाली थी उसके मरने से तुम्हें खुशी नहीं होती खुशी तो मुझे उस दिन होगी जिस दिन तुम भगवान शंकर के चर्णों में शीष चुकाओगे ऐसा कभी नहीं हो सकता मा आज सित्र भुवन में तुम्हारे भगवान की पुजा बंद यग बंद लोग पुजा करेंगे तो मेरी यग के भाग का अधिकारी मैं हूँगा मैं ही आसे परमेश्वर हूँ लेकिन मेरे परमेश्वर तो भगवान शंकर ही रहेंगे उसे परमेश्वर मानने वाले को प्राण दन बिया जाएगा तु जैसे नालाएक को परमेश्वर मानने से पहले मैं मौद को ही पसंद करूँगे निगली हाँ से खबरदान जब फिर कभी मेरे सामने आई धर्म और ईश्वर को नमाने वाले बेटे का मुँ मैं खुद नहीं देखना चाती शुआ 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 भोले नाथ हर हर शम्भू इंदराज भगवान शंकर के पास जाईए उन से उनके पुत्र को मांग लीजिए असूरो के विनाश का नगारा बज़ रहा है कौन जाता है? खड़े रहा हूँ अरे भे ये तो मैं हूँ एक निर्दोश रिशी ओ मुनिराज प्रनाद कल्यान हो, कहो यहां क्या कर रहा हूँ पहरा दे रहा हूँ वो सराशू का कुमार है उसी के लिए माहराज ने सारी सेना को पहरा देने का हुकम दिया है एक बालक का इतना डर? हाँ मुनिराज कहीं उस बालक का पता मुझे चले तो मेरे भागी चमक उठे पहरे दास सीधा सेना पती बन जाओ हम तो ये बात है हाँ मुनिराज अगर आपको मालूम हो तो हाँ हाँ मालूम है परन्तु तुम्हे एक काम करना पड़ेगा आप जो कहे वो करने के लिए मैं तयार हूँ तो सुनो तुम्हें बकरा बनना होगा बकरा? हम अगर आप कहे तो मैं गधा भी बन जाओ अहाँ गधा बनने की जरूद नहीं है आओ आओ अहाँ आप मौका है चल बंजा बकरा चल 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 थाओ थाओ अरे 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 मेरे यगन का बकरा भागा जा रहा है कोई पकड़ो नहीं तो मेरा यगन खंडिस हो जाएगा माता जी मैं जाओ ब्रामन देका बकरा पकड़ लाओ हाँ बेटा जाओ यही ते तुम्हारा धर्म है मेरा बकरा धेरो कुमार धेरो गप्रा यह नहीं ब्रामन देवता मैं अभी इसा पकड़े लाता हूँ अहाँ हाँ कोई अवशक्ता नहीं तु जल्दी बान छोड़ो जल्दी अरे यह तो कोई राक्षस है बेटा तुम्हे इसने बड़े राक्षस कुमार हाँ मा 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 बिल्कुल ऐसा ही मेरा भी कुमार था आज साथ वर्ष हुए उसका मूँ भी आज इसे देख रही हो यह वही मुह जगर जन्नी क्या कहते हो मुनिराज यह मेरा कुमार है बेटा इतने दिन तक तु कहा था कृतिकाओं के आश्रम में इसका पालन हो रहा था वहां से लाने के लिए मुझे इस राक्षस का बरिदान देना पड़ा नहीं तो मम्ता और मो से भरे हुए छेछे माताओं के हिर्दे सागर से कुमार का लाना संभव न था मेरा लागला असरों के अत्याचार की हद हो गई जुष्टतार का शुर्फ देवताओं के यद्ने भाग को भी चीधी अगनी से निकाल का ठाप करने लगा और अपने आपको तुलोग की शर कहरवाना फिरता देखिए प्रभू, यह अपना खोय हो कुमार उस्तम समय पर आया है प्रभू, कुमार को हम लोगों का सेना पती बनने क्या गया दीजी क्या का है? कुमार देवों का सेना पती? हाँ जेगनमाता तो लोग का उध्वार करने के लिए हम लोग आपके कुमार को मांगने आये नहीं, यह नहीं हो सकता आज साथ वर्ष के बाद मिला हुआ अपना पुत्र मैं आप लोगों को नहीं दे सकते भगवन्त, इस देवों को चले जाने क्या गया दीजी है यह उचित नहीं देवी उजगत चन्नी अनुपूर्णा के दौार से कोई अतिती निराश नहीं जाता करन्तीन सब समर देवताओं के रहते मेरा ही नन्ना, दूद मुआ बच्चा किसी है पापियों के विनाश के लिए सोजन का बलिदान देना ही पड़ता है देवी कुमार कार्टिके की जाना है महराज, महराज देवताओं ने हम पर चाहई कर दी और उन्हें शर्म बिनाई और अपने साथ एक साथ वर्ष का भालक सेना पती बना कर लाए है भालक? साथ वर्ष का? तर गए महराज, अरे ये तो आपको डराने के लिए कोई भाले का टिक्टू पकड़ कर ले आए होंगे ठीक, अंधग, तुम जाओ और उस बालक को जीवित उठा कर ले आओ अभी जाता हूं महराज और चुक्की बजाते ही उस बालक को पकड़ कर आपके सामने उपस्तित करता हूं बालक, साथ वर्षक एह हू पालक कि बभ्रत हूं इल Kal push कि एढ़नों ताहँ एढ़नों कि अ कि अ हर rela कुछ ले यह शास्त्रास्त्र से लड़ना ठीक नहीं अगर सच्चा भी रहे तो कलवार और गड़ा लेकर के सामने आजा फिर मालू पड़ेगा कि किस से मुकाबला पड़ा है अच्छी बात हाँ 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 अरे बाबा मेरी ही गदा मेला ही बुरकस अरे रोको भया रोको इसे रोको लोको है भगवान शंकर है भुला नास हर हर महां आते है शिव शंकर बोले भाले बोले भगतों के रखवाले तुमको राखो ब्रणाव तुमको मेरा ब्रणाव शिव शंकर बोले भाले भगतों के रखवाले तुमको ब्रणाव तुमको मेरा ब्रणाव तुने ये संसार बनाया सभी तुहारी माया चाया सरफू की माला वाले तुमको ब्रणाव तुमको ब्रणाव तुमको मेरा ब्रणाव तुम जल खल में तुम ममगर में तुम हो नगर नगर घर घर में तुम जल खल में तुम ममगर में तुम हो नगर नगर घर घर में तुम हो लहर लहर सर सर में कहा नहीं तुम हो जग घर में जमरू के वजाने वाले तुष्टों के मिताने वाले तुमको ब्रणाव तुमको मेरा ब्रणाव तुमको मेरा ब्रणाव हर हर महादेव पनारा दरनारी घर घर का प्यारा प्रीप तुहारा थेल तुहारा दुनिया का सब खेल तुहारा तुहारा थेल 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 तुहार प्रणाम तुम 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 मेरा धना अले नाथ शिव शंभू हर हर महादे क्यो रहे लाया उस बालक को महाराज जिसे हम पापड समझे थे वो तो लोहे का चना निकला मेरी मानिये तो उसकी शरम ने जातर शमा मांग लिजी अव शिव भगवान शंकर का पुतर है उसको तो माड ला था असुराज मारने वाले के दो हाथ हैं तो बचाने वाले के हजार हाथ हैं कुमार नहीं विवर्दानों मारा गया कुमार तो साथ वरश्टर कृतिखाओं के आशरम में सुख से पलता रहा समझ में नहीं आता मुनी राज ये बालक बचा कैसे आप क्या अशरवाद से आप ही ने तो देवी मा को बालक के बच जाने का अशरवाद दिया था चुक मोड़क अब हम सौयम जाकर उस बालक को मच्छर की तरह मतले डॉले विश्वनात मेरा पुत्रभान भूला है लेकिन आप भूलाना थें विश्वनात मेरा थें हाहा! हाहा! हु पोलान भाल हाहा, हाहाँ! कर दो कॵे बढाला केका एक एक रादूर कर दो जाको के वादूर कर दो के ड़िखने के लिए कर दो कर दो कि दो नहीं है का अढाल वादूर गल्य हादूर हम दोनों के कारण निर्दोर सेनेकों का खून क्यों वह है चल मल्यू दुकर के निप्तारा कर ले जिसकी मौत होगी वो मरेगा बहुत चल की चल सुराज आजा मेरे सामने जो तुझ मेरे दमखम हो तु भी इससे हड़ जा सैनापती से लड़ना ही मुझे शोबा देता कप्ची कायर कहीं का एक बच्चे से शस्त विद्जा में पारना पासका इस पतार नीचिता पर उतारू हो गया पर मेरे रहते हुए ऐसा कभी नहीं हो सकता साओ धान वीरबद्र विधाता गले कभी मिथ्या नहीं होता इसकी मिथ्यू कुमार के हाथों लिखी है जाओ कुमार आजा जाओ कुमार जाओ कुमार जाओ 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 लड़ने दो लड़ने दो बड़े से बड़े हाथी को नननी सी चूटी मार डालती जाओ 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 हुआ हुए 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 हाँ つ हुए हुए झाल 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 महामंतरी मुझे आज ही इसी समय उमा का सर चाहिए जगदंबा उमा दिवी का शिश हाँ उस बालक की मा का सर इसके बिनाउं से हराया नहीं जा सकता उसकी मा का कटा हुआ स्तर दिखा कर उसके हर्दे पर अपनी धाग जमाना है यही है एक मात्र उपाए मेरे बचा का महराज जगदंबा तो अमर है यह मैं जानता हूँ इसलिए तो उसका बनावपी सर मांगता हूँ महराज यह भी तो घोर पाप है महामंतरी मैं तुमसे नीट का पाठ नहीं पढ़ना चाहता आग्या का पालन करो नहीं तो सिर्धा सेला कर दूँगा कर दीजी महराज महामंतरी तुम्हे एक सचे स्वामी भक्त हो आज तुम्हारे स्वामी का जीवन संकटों से घिरा हुआ है क्या उसकी साहता करना तुम्हारा कर्तव नहीं हाँ महराज ये मेरा कर्तव ये धर्म है महराज धन्य हो धन्य हो महामंतरी अब शीगरी आग्या का पालन करो परन्तु एक विनती है महराज जगदंबा के सामने मेरा जाज़ो नहीं चलेगा क्यों नहीं चलेगा हिम्मत करो इसके बिना छुटकारा ही नहीं है ये क्या तारक, एक तरफ अपने आपको सरवशक्तिमान कहलवाते हो, और दूसरी तरफ एक दुन्मुए बच्चे से अहरा चल कपड़। तुम मेरे सामने फिर क्यों आई, मेरा मुझ नहीं देखना चाहती थी ना मा का ममता भरा रदय जो ठेरा, यदि तुम्हें आखरी खड़ी तक भी विनाश से बचा सकू तो विनाश मेरा नहीं, मेरे शत्रों का होगा मेरी मान जाओ मेरे लाद तेरी मान कर तो मैं इतना दुखी हुआ हूँ जब से तेरा कहा मानना बंद किया है, मेरी जीत हो रही है मुझे अब तेरा अफजेश नहीं चाहिए महामंत्री, जाओ सर तयार करो मै के माया से तुम्हारा भला नहीं होगा तो मेरी भुजाओं का बल कुछ कम नहीं इनसे भी कुछ नहीं होगा फिर? इन भुजाओं को भोलानाथ के आगे टेक कर उनके चर्णों में सीष चुकाओ शरण आय हुए पापियों को भोलानाथ मुक्ति देते हैं ओ, बहुत बखवास करने लगी है अंधक, जब मैं विजई होकर लोटूं तो भोलेनाथ की इस भक्तिं को जिवित न देखूं ये मेरी आग्या है ये आप क्या कह रहे हैं महराज जिस माता के आशिरवास से आपको इंदरासन मिला उस माता से ऐसा अनुचित वरताव करके आप कभी सुखी न होगे जदा होशारी न दिखा मूर्थ मेरी आग्या का पालन हो नहीं तो सरधर से अलग कर दिया जाएगा भले ही कर दीजे महराज पर ऐसी आग्या का पालन उससे कदापी न होगा नीच, अधाम, क्राहित नीच, राक्षक, तेरे बाप भलानाथ कभी ख्रमा नहीं करेंगे मैं तुझे और तेरे भलानाथ दोनों को ठिकाने लबाताँ अपला आपने भलानाथ को रक्षा के लिए जय भलानाथ हर हर महादेव जय भलानाथ हर हर महादेव प्रभू, कहां इतने बड़े-बड़े असूर और कहां मेरा नन्ना कुमा हर हर महादेव मेरा भक्त मुझे पुका रहा है दन्य हो भगवंत भक्त के लिए तो नंगे पैर तोड़े और अपने पुत्र के लिए कुछ भी नहीं परंत में तमाहू तु त्रभीयो कि मा, कुमार, मेरा कुमार यह भूला ना अच्छा यू तु से लोटने में पाते हैं तुम ने जीवन भर मेरी भक्ती की है मांगो क्या मानती हो प्रभू यही कि सत की जय और पाप का नाश हो तथा आज तु छोकरे, हम तुझे अब भी चितावनी देते हैं कि जीने की लालसा है, तो मैदान से भाग जा मैं लगने आया हूँ, भागने के लिए नहीं भाग तो तूम दोया थे ओ, यह अकर छोकरे, अब तेरा भी वही हाल होगा जो तेरी माता का हुआ मैं दिखाऊ उचे इसकी माता का शीष पुत्र को बचाने हमसे लड़ने आई थी यह, यह तो मेरी माता जी का सर नहीं अरी, यह तो मेरी माता का सर मैं यह कर किया हूँ महराज, मैंने तो पहले ही आपको चेताऊ नहीं दी थी कि जिक दंबा के सामने मेरा जाजू नहीं चलेगा लेकिन मेरी माता का सर मा, उत्र होकर जिसमे माता शीष काटने की आग्या दी थी उसे मा के लिए शोट परकट करने का दम बब कैसा मा तु सच मुझ चली गई जिस ममता भरी माता के आशीरवाद से तुझे इंदरासन मिला था उसी माता को मौत के घाट उतारने वाले तारक आप तुझे बचाने वाला कोई नहीं मैं अजय हूँ मुझे कोई नहीं मार सकता नीच बालक आगा मैदान में कोई ़मले तुे जां कोई नहीं कि मार्टार्ट ब कि एकी? कि ए! कुमार कार्ट गेगी कुमार मा बेटा जगत जन्नी आपका कुमार विजाई हुआ और कपसी तारख कुमार सटा के मद में चूर होकर इशोर का द्रोग करने वाले की आफरी यही दशा होती है इसलिए मिली हुँ सकता तो उपको उज़रा संभाल के करना कौन? वट्स तारख आपकी माया का यह खिलोना तूट फूट कर आकर आपके चरणों में आही गया कल्यान हो वट्स अद्पूत और न्यारी लिला है तुमारी विश्वनात अरपूरत रुति गवरं स्वयं भुजगदीशं अरश्वयं भुजगदीशं इंदाधिक सुरते विश्वन स्णवंदेशिशं अम्रुस तरण सरोजं रुति कमले दुष्वा अरपूरत रुति कमले दुष्वा इंदाध्याते दुष्वा अरपूरत रुति कमले दुष्वा